Hello everyone, welcome to the channel the Zorawar classes. आप सभी का स्वागत है आज की हमारी CURRENT AFFAIRS की क्लास में। ये हो जाएगी अपनी फोर्थ ऑफ FEBRUARY की CURRENT AFFAIRS की क्लास। और आज का मैं सेशन स्टार्ट करूँ उससे पहले मैं बता दूं आपको कि आपको सबको पता है जो हमारे पास पिछले कुछ टाइम से जुड़े हुए हैं कि हम यहाँ पे KVS PRT and TGT की तैयारी कर रहे हैं। और जब हम बात करते हैं स्पेशली tgt की, तो यहाँ पे CURRENT AFFAIRS बहुत इंपॉर्टेंट रोल निभाती है, क्योंकि यहाँ पे 40 मार्क्स की आती है। अगर 40 में से आपने यहाँ पे 30 या 30 प्लस स्कोर कर लिया तो ये आपका एक स्कोर जो है वो आगे तक बढ़ा देती है काफ़ी, है ना। CURRENT AFFAIRS में 30 प्लस स्कोर करना काफ़ी ईजी बात नहीं होती है। बाकी अगर आप फर्स्ट टाइम देख रहे हो और आप भी हमारे साथ केवीएस की तैयारी करना चाहते हैं तो एक नंबर मैं लिख रहा हूँ eight six three eight double zero double eight three two. Simple मुझे अपना आप इस नंबर पे नेम लिख के व्हाट्सअप कर सकते हैं ताकि मैं आपको अपने ब्रॉडकास्ट चैनल से जोड़ सकूं, जहां पे आपके पास time to time schedule, time table, links वगैरह जितनी भी चीज़ें हैं सारी उपलब्ध हो जाएं, है ना। और नीचे डिस्क्रिप्शन में आपको टेलीग्राम चैनल का लिंक मिल जाएगा, आप उसको भी साथ में ज्वाइन कर सकते हैं, the Zorawar classes for KVS preparation. चलिए फ्रेंड्स, आज का अपना सेशन स्टार्ट करते हैं। सबसे पहला क्वेश्चन लेते हैं। केंद्रीय मंत्री किरण रिजिजू ने गणतंत्र दिवस की परेड में निम्न में से किस राज्य की झांकी को प्रथम पुरस्कार प्रदान किया? बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ओके, सुपरस्टार क्वेश्चन है, तो इसलिए इस क्वेश्चन को तो अपने नोट्स में सुपरस्टार करके लिख लेना। Union Minister Kiren Rijiju has presented the first prize to which of the following state tableau in the Republic Day parade? और ये दिया गया है उत्तर प्रदेश की झांकी को, उत्तर प्रदेश के टैबलो को। ओके, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, मैं फिर से बता रहा हूं, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। गणतंत्र दिवस के राष्ट्रीय समारोह में 26 जनवरी को दिल्ली में हुई परेड में उत्तर प्रदेश के सूचना एवं जनसंचार और संस्कृति विभाग की झांकी को प्रथम स्थान मिला है। विभाग ने परेड में अयोध्या में बन रहे भव्य श्री राम मंदिर की झांकी प्रदर्शित की थी। यह पहला अवसर है कि जब गणतंत्र दिवस की परेड में उत्तर प्रदेश की झांकी को पहला पुरस्कार मिला हो। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। उत्तर प्रदेश ने फर्स्ट प्राइज इस बार अपने हासिल किया है, जो गणतंत्र दिवस की झांकियां होती है उसमें, for the first time. Okay, ये क्वेश्चन हो गया अपना। चलिए क्वेश्चन नंबर लेते हैं सेकंड, क्वेश्चन नंबर 2। हाल ही में किस देश ने अपने बासमती चावल के लिए भौगोलिक संकेत पहचान प्राप्त किया है? Recently which country has received geographical indicator identification for its basmati rice? और ये हमारे पड़ोसी मुल्क, पड़ोसी राज्य पाकिस्तान ने हासिल किया है। क्या हासिल किया है? Geographical indicator identification. Pakistan ने अपने बासमती चावल के लिए भौगोलिक संकेत पहचान प्राप्त किया है। यह चावल के विशेष किस्म के लिए एक स्थानीय पंजीकरण तैयार करने और अंतरराष्ट्रीय बाजार में स्थिति मज-, मजबूत करने का मार्ग स्पष्ट करेगा। बासमती अपने खास स्वाद और मोहक खुशबू के लिए प्रसिद्ध है। इसका नाम बासमती अर्थात खुशबू वाली किस्म होता है। भारत इस किस्म का सबसे बड़ा उत्पादक है, जिसके बाद पाकिस्तान, नेपाल और बांग्लादेश आते हैं। तो ये क्वेश्चन भी आप ध्यान रख सकते हैं। वैसे चलिए क्वेश्चन नंबर लेते हैं आज का थ्री। नेक्स्ट क्वेश्चन, मिस्र के लिए भारत का अगला राजदूत निम्न में से किसे नियुक्त किया गया है? Again important question, again star question. Which of the following is appointed the next ambassador of India to Egypt? मिस्र में, इजिप्ट में, और ये किए गए हैं आपके अजीत विनायक गुप्ते। अजीत विनायक गुप्ते जो हैं नए राजदूत होंगे मिस्र में भारत के लिए। विदेश मंत्रालय ने आईएफएस अधिकारी अजीत विनायक गुप्ते को मिस्र के लिए भारत अगला राजदूत नियुक्त किया है। उन्होंने इंडियन फॉरेन सर्विसेज में अपनी सेवाएं 1991 में शुरू की थी। उन्होंने चीन की मैंडरिन भाषा की पढ़ाई की है और वह चीन के मामलों के जानकार हैं। वे 1995-98 के बीच चीन में भारत के अंडर सेक्रेटरी भी रह चुके हैं। इसके अलावा गुप्ते बांग्लादेश में 2004 से 2008 तक बतौर राजनयिक तैनात रह चुके हैं। तो अजीत विनायक गुप्ते, इसको अपने नोट्स में लिख लेना, ये हमारे अगले राजदूत, अगले एम्बेसडर होंगे कहां पे? इजिप्ट, मिस्र के। ठीक है, चलिए क्वेश्चन नंबर लेते हैं नेक्स्ट, क्वेश्चन नंबर फोर्थ। किस देश ने साल 2021 में संयुक्त राष्ट्र को शांति मिशन के लिए डेढ़ लाख डॉलर की मदद करने की घोषणा की है? Which country has announced to help 1.5 million dollar for peace mission to the United Nation in the year 2021? और ये हमने किया, इंडिया ने। ठीक है, इंडिया ने पेशकश की है, घोषणा की है इस चीज की कि वो यूनाइटेड नेशन को फॉर पीस 1.5 मिलियन डॉलर की पेशकश करेगा। भारत ने संयुक्त राष्ट्र को शांति मिशन के लिए डेढ़ लाख डॉलर की मदद करने की घोषणा की है। साथ ही कहा है कि साल 2021 अधिक केंद्रित तरीके से खासकर कोरोना महामारी के संदर्भ में वैश्विक समुदाय को शांति स्थापित करने का विशेष अवसर प्रदान करता है। संयुक्त राष्ट्र में भारत के राजदूत टी एस त्रिमूर्ति ने कहा है कि हम शांति स्थापना की गतिविधियों के लिए कोष का समर्थन करते हैं। एक चीज यहां पे और निकल के आती है कि संयुक्त राष्ट्र यानी कि यूनाइटेड नेशन में भारत के राजदूत कौन है? टी एस त्रिमूर्ति। ओके, ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हो जाता है अपने आप में। ये भी मतलब आपकी जनरल अवेयरनेस वही है ना, हमेशा कहता हूँ ज्ञान तो बढ़ता ही रहता है, तो ये चीज भी अपने नोट्स में जो अलग अलग चीजें आती हैं वो भी लिख लिया करो, जब रिवाइज करते हैं तो ये चीज भी आ जाती है। ठीक है जी, चलिए क्वेश्चन लेते हैं नेक्स्ट, क्वेश्चन नंबर फाइव।
कोरोना वायरस महामारी से निपटने में आलोचनाओं के चलते किस देश के प्रधानमंत्री गुसेप कॉन्टे ने हाल ही में इस्तीफा दे दिया? Again very important question, super important question है भाई लोग, ये इंटरनेशनल लेवल का। कुछ बच्चे मेरे को शायद आज मैसेज का, कुछ क्या मतलब एक मैसेज मैंने पढ़ा आज कि सर आप इंटरनेशनल ANKIT BALIYAN CURRENT AFFAIRS नहीं कराते हैं। भाई ये इंटरनेशनल के यूएन का क्वेश्चन आ गया आपका, आपका इटली के, अ, उनका आ गया, तो ये इंटरनेशनल ही कहलाएगा शायद, है ना। Prime minister of which country Giuseppe Conte has recently resigned due to criticism in dealing with the coronavirus epidemic. और ये इटली के, मैंने अभी बता दिया था बताते हुए, है ना। तो ये इटली के, आ, प्रधानमंत्री थे जिन्होंने अपना इस्तीफा दे दिया है। गुसेप कॉन्टे इनका नाम है। तो इन्होंने कोरोना वायरस महामारी के चलते, कोरोना वायरस महामारी से निपटने में आला-, आलोचनाओं के चलते इटली के प्रधानमंत्री गुइसेप कॉन्टे ने हाल ही में इस्तीफा दे दिया है। गोइसेप को साल 2018 में इटली का प्रधानमंत्री नियुक्त किया गया था। इससे पूर्व उन्होंने अपने करियर का अधिकांश हिस्सा कानून के प्रोफेसर के रूप में बिताया और साल 2013 से 2018 के बीच वे इतालवी प्रशासनिक ब्यूरो के सदस्य भी रहे हैं। ठीक है, तो भैया कोरोना महामारी में जो निपटने में जो इटली के प्रधानमंत्री की बहुत ज्यादा आलोचना हो रही थी, तो उन्होंने अपना इस्तीफा दे दिया। उनका नाम है गोइसेप कोंटे। ओके, ये नाम जो है आपको याद रखना है, इसको मैं पढ़ ही नहीं पा रहा, दो तीन बार पढ़ लिया कोंटे। ओके, तो ये इंपॉर्टेंट हो जाता है क्वेश्चन। क्वेश्चन नंबर 6 ले लेते हैं। संसद में पेश आर्थिक सर्वेक्षण के अनुसार इस साल देश की अर्थव्यवस्था में कितने प्रतिशत की गिरावट दर्ज होगी? According to the economic survey presented in parliament, what percentage of the country's economy will be registered by this year? और ये है 7.7%। ये इंपॉर्टेंट इसलिए हो जाता है क्वेश्चन क्योंकि ये हमारा आंकलन है। अभी तक हमने दूसरे लोगों का, यूएन का आंकलन या किसी प्राइवेट एजेंसी का आंकलन देखा है, ये अपना। वित्त मंत्री निर्मला सीतारमन ने संसद में आर्थिक समीक्षा 2020-21 पेश की है, जिस मुख्य आर्थिक सलाहकार कृष्णमूर्ति सुब्रमण्यम ने तैयार किया है। इसमें 2020-21 में भारतीय अर्थव्यवस्था में 7.7% की गिरावट की आशंका जताई गई है। तो ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये 7.7 जरूर याद रखना है जब आपसे पूछा जाए कि आर्थिक समीक्षा, जो संसद में आर्थिक समीक्षा हमारे वित्त मंत्री, अ, निर्मला सीतारमन ने रखी है, उसमें कितना रहा है, तो वो 7.7% की गिरावट की आशंका जताई गई है।
चलिए क्वेश्चन ले लेते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर सेवेंथ। अमेरिकी अंतरिक्ष एजेंसी नासा ने हाल ही में किस भारतीय अमेरिकी महिला को कार्यकारी प्रमुख नियुक्त किया है? Again very important question, superstar question फिर से। US space agency NASA has recently appointed which Indian American woman as acting chief? और ये है हमारे भव्या लाल, ठीक है, भव्या लाल को चुना गया है फॉर दिस पोस्ट। और ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हो जाता है अपने आप में कि नासा जैसी एजेंसी में भारतीय लाल को अमेरिकी स्पेस एजेंसी नासा का कार्यकारी प्रमुख बनाया गया है। भव्या लाल अमेरिका के नवनिर्वाचित राष्ट्रपति जो बाइडेन की टीम का हिस्सा है और वह एजेंसी में परिवर्तन का काम देख रही हैं। भव्या इससे पहले institute for defence analysis science and technology policy institute में रिसर्च स्टाफ के रूप में भी काम कर चुकी हैं। भव्या के पास इंजीनियरिंग व स्पेस टेक्नोलॉजी का व्यापक अनुभव है। तो भाई लोग नाम याद रखना है, भव्या लाल अमेरिकी स्पेस एजेंसी नासा की कार्यकारी प्रमुख बन गई हैं। तो ये नाम अपने को याद रखना है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। चलिए क्वेश्चन लेते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर एट। निम्न में से किस देश की सेना ने तख्ता पलटकर एक साल के लिए देश में इमरजेंसी घोषित कर दी है? अगेन सुपरस्टार क्वेश्चन, क्या बात है भाई, आज तो एक के बाद एक सुपरस्टार क्वेश्चन आ रहा है। Which of the following countries army has overthrown and declared emergency in the country for one year? और ये हमारे पड़ोसी मुल्क म्यांमार में हुआ है, ठीक है। कोई म्यांमार से कहीं जा रहा हो भाई, क्योंकि यहाँ पे हम वैसे भी जा सकते हैं, जाना मत, बाय रोड भी चले जाते हैं ना म्यांमार में, तो बर्मा कहते हैं जैसे पहले। म्यांमार की सेना ने तख्ता पलटकर एक साल के लिए देश में इमरजेंसी घोषित कर दी है। इससे पहले म्यांमार में साल 1962 यानी कि उन्नीस सौ बासठ में तख्ता पलट किया गया था। इसके बाद उनचास, उनचास सालों तक सेना का शासन रहा था। पिछले वर्ष 8 नवंबर को हुए आम चुनावों में व्यापक धांधली के बाद सेना द्वारा जनवरी में तख्ता पलट करने की आशंका व्यक्त की जा रही थी। तो ध्यान रखना है अपने को कि हमारे पड़ोसी मुल्क म्यांमार में जो है सेना ने तख्ता पलट कर एक साल के लिए इमरजेंसी घोषित कर दी है। क्वेश्चन नंबर ले लेते हैं nine, second last question of today. RBI भारतीय रिजर्व बैंक ने किस राज्य में स्थित शिवम सहकारी बैंक के पास पर्याप्त पूंजी न होने के कारण उसका लाइसेंस रद्द कर दिया है? Reserve Bank of India has cancelled its licence with Shivam cooperative bank located in which state? और ये महाराष्ट्र में है। आपने देखे होंगे जितने भी कोऑपरेटिव बैंक्स आजकल हम पढ़ रहे हैं पिछले कुछ टाइम से, महीने दो महीने से, ये सारे जो बैंक्स हैं मोस्टली सब महाराष्ट्र के ही हैं। भारतीय रिजर्व बैंक ने महाराष्ट्र के कोल्हापुर स्थित शिवम सहकारी बैंक का लाइसेंस रद्द कर दिया है। आरबीआई ने कहा है कि शिवम सहकारी बैंक के पास ना तो पर्याप्त पूंजी है और ना ही भविष्य में कमाई की संभावना।
इस वजह से बैंक का लाइसेंस तत्काल प्रभाव से कैंसिल कर दिया गया है। इस वजह से बैंक 29 जनवरी 2021 से किसी तरह का वित्तीय लेन देन या कोई बैंकिंग कारोबार नहीं कर सकेगा। तो ये आपका कोल्हापुर स्थित महाराष्ट्र में शिवम सहकारी बैंक, जिसका लाइसेंस रद्द कर दिया गया है आरबीआई के द्वारा। आज का लास्ट क्वेश्चन ले लेते हैं, क्वेश्चन नंबर टेंथ। एशियाई क्रिकेट परिषद that's mean ACC का नया अध्यक्ष किसे नियुक्त किया गया, किसे चुना गया? Who has been elected the president of Asian Cricket Council? और इसका आंसर है जय शाह। ठीक है, जय शाह को चुना गया है। ये भी आपका इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बिल्कुल आ सकता है एग्जाम में। ओके, भारतीय cricket board control board that's mean BCCI सचिव जय शाह एशियन क्रिकेट काउंसिल के नए अध्यक्ष बन गए हैं। जय शाह ने नुजमुल हसन की जगह ली है। एशियाई क्रिकेट संगठन की स्थापना साल उन्नीस सौ तिरासी में हुई थी। इस संगठन का मकसद एशिया में क्रिकेट के खेल को ज्यादा से ज्यादा बढ़ावा देना है। वर्तमान में जय शाह के लिए सबसे बड़ी चुनौती एशिया कप का आयोजन करना होगा, जो काफी टाइम से नहीं हो रहा है और आई थिंक 2020 में होना था शायद, और कोरोना की वजह से वो नहीं हो पाया। ठीक है, तो भाई जय शाह जो है एशियन क्रिकेट काउंसिल के नए अध्यक्ष बनाए गए हैं और उन्होंने नुजमुल हसन की जगह ली है जो बांग्लादेश से थे। ठीक है ना, तो ये हैं आज आपके top ten questions for today for fourth of February and I hope you like it. अब अब अगली जो है आपकी क्लास होगी हिंदी की ग्यारह बजे। And friends please give me the feedback, इसी वीडियो में दे दो कि आज चौथा दिन स्टार्ट हो गया आपका, तो कैसा लग रहा है, कैसा चल रहा है, मतलब तैयारी कैसी, मतलब जो हमने फर्स्ट FEBRUARY से हमने सोचा था कि हम कुछ अलग करेंगे, कुछ अच्छी चीज़ लेके आएंगे आप लोगों के लिए, तो आपका फीडबैक क्या है, क्या आपको ये चीज़ें पसंद आ रही हैं, क्या ये जो टाइमिंग्स है वो पसंद आ रही हैं? कुछ लोग कह रहे हैं कि सर टाइमिंग्स नहीं हो पा रही है शूट, तो मैंने उन लोगों को कहा है कि आप रात को अपने दो घंटे निकालो आराम से, जब भी आपको टाइम मिले, और उसमें अपना सारा देख लो। ठीक है ना, मैं उन लोगों के लिए कहता हूँ लाइव देखने के लिए कि जो देख सकते हैं, जिनके लिए पॉसिबल है। I hope आपको इतनी मेहनत हम लोग कर रहे हैं पसंद ही आ रहा होगा। और मोस्ट प्रोबेबली हम 28 FEBRUARY को अपना कोर्स भी लॉन्च कर देंगे ऐप के द्वारा। ऐप हमारी बन चुकी है, लेकिन जब तक उसमें कोर्स वगैरह जाएगा नहीं तो कोई फ़ायदा नहीं है आप लोगों को देने का, है ना। चलिए फ्रेंड्स, फिर अपना ग्यारह बजे आप हिंदी क्लास ले लेना आप, फिर मिलते हैं हम लोग तो कल, है ना। Bye everyone, take care.